हाय गाइस, कैसे हो आप सब? क्या आप सब सुन पा रहे हो? एक बार कंफर्म करो जरा voice. Hi guys, I can see some messages. Hi Komal, how are you? और कौन कौन कनेक्टेड है एक बार बताओ यार। तो हाउस the जोश, कैसे हैं सब? एक्साइटेड हैं, बढ़िया हैं, पढ़ने के लिए रेडी हैं? तो एक बार कमेंट ज़रूर करिएगा जो जो जुड़ चुके हैं, ताकि हमको पता लग सके कि कौन कौन यहाँ पे हमारे साथ है ना जुड़ चुका है क्लास में। <clears throat> आज जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो टॉपिक का नाम है Analogy. किस किस ने सुना हुआ है इस टॉपिक के बारे में या पता है, ज़रा ये बताओ कि होता क्या है Analogy, है ना। अगेन मैं उन टॉपिक्स को लेके चल रहा हूँ जो बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करते हैं बेटा stage 1 as well as stage 2 में। देखो किसी स्टेट में होता है कि बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन Analogy से आगे, किसी से है कम है, बट ये टॉपिक ऐसा है कि आपको एग्जाम में दिखेगा ही दिखेगा। तो कहीं ना कहीं हमें अपने बेसिक्स इसमें स्ट्रॉन्ग करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं हमेशा बोलता हूँ Analogy और क्लासिफिकेशन, ये दो ऐसे टॉपिक हैं जो कहीं ना कहीं बहुत ही अंडररेटेड है, जिनको हम ये सोचते हैं कि ईजिली हो जाएंगे, है ना। बट यहाँ पे हमारी मेंटल एबिलिटी, आईक्यू के साथ साथ और बहुत चीज़ें चेक होती हैं जो मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूँ। तो आप एक बार बस ये कंफर्म कर दीजिए कि यस सर हम जुड़ चुके हैं, आवाज़ क्लियर है, वीडियो क्लियर है, तो हम पूरी एनर्जी से इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, है ना। चलो तो मैं एक बार चेक करता हूँ कि क्या स्टेटस है। चलो, hi Sona, how are you? तो आज की कोटेशन से हम स्टार्ट करते हैं ना। Hi Rishika, hi Komal once again, है ना। तो एक बार ये रीड करो, क्या ये समझ आ रहा है क्या? Shoot for the moon, even if you miss you land among the stars. तो कहीं ना कहीं हमें अपना गोल, हमें अपना टारगेट हमेशा बड़ा सोचना चाहिए। अगर ये सोचोगे ना बस मेरा NTSE stage 1 हो जाए तो पूरे चांसेस हैं कि नहीं होगा। अगर आप ये सोचोगे ना कि मैं स्कॉलर बन जाऊं और बहुत ही अच्छा रैंक लेके बनूं, और उसके लिए आप हार्डवर्क भी कर रहे हो, पूरा हार्डवर्क कर रहे हो, ये होमवर्क नहीं है, हार्डवर्क है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं वो चांसेस, जब आप पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड से कोई भी चीज़ करते हो तो उसके होने के चांसेस खुद ना खुद इंक्रीज हो जाते हैं, है ना। तो कहीं ना कहीं हमको हमेशा टारगेट अपना बड़ा रखना है और पॉजिटिव रहना है, मुस्कुराते रहना है, जो भी सिचुएशन हो बढ़िया बिंदास रहना है, तो कहीं ना कहीं हमारे चांसेस इंप्रूव करते हैं। तो इस चीज़ को जितना जल्दी समझ लोगे उतना अच्छा है, है ना। चलो, about myself, my name is Harshdeep Singh Kathuria. उन बच्चों के लिए जो अभी नए जुड़ रहे हैं मेरे साथ यूट्यूब के थ्रू, है ना।
मैं पिछले 5 साल से educate as well as mentor कर रहा हूँ स्टूडेंट्स को। मैंने post graduation master of engineering from Punjab engineering college Chandigarh से किया हुआ है बच्चे। मैंने गेट और CGL जैसे प्रेस्टिजियस एग्जाम्स क्वालिफाई करे हुए हैं। मैं फिटजी में पहले 3 साल पढ़ा रहा था, अभी मैं Unacademy पे पढ़ा रहा हूँ। और मैंने काफ़ी टॉप रैंक्स NTSE में प्रोड्यूस किए हैं, even single digit rank state 1 में, और काफ़ी स्कॉलर्स है ना जिनका दोनों स्टेज 1 और स्टेज 2 कंप्लीट हुआ है, तो मैंने प्रोड्यूस किए हैं। तो I hope आप उस एक्सपीरियंस से, उस एक्सपर्टाइज से और मेरी मेंटरशिप से फ़ायदा उठा पाओगे। अगर आप एक कॉन्टिन्यूड रन के लिए अगर आप मेरे साथ कनेक्टेड हो, है ना, अगर आप कहीं ना कहीं ऑनेस्टली मेरे को फॉलो कर रहे हो और जो भी मैं कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ उसको कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो अभी तक जो मेरे साथ नहीं जुड़े हैं वो Unacademy के थ्रू मेरे साथ बिल्कुल जुड़ सकते हैं। आप Unacademy लर्निंग ऐप अगर किसी ने नहीं डाउनलोड करी तो आप उसको वहाँ पे डाउनलोड करोगे, NTSE अपना गोल चूज़ करोगे तो वहाँ पे आपको मेरा लेक्चर्स और मेरी प्रेजेंस ज़रूर दिखाई देगी और वहाँ पे आप जाके मेरे को फॉलो कर सकते हो। फॉलो से क्या होता है बच्चे कि आपको एक तो नोटिफिकेशन आ जाते हैं ताकि आपको कोई भी क्लास है तो आप अपडेटेड रह पाओ। मोर ओवर आप मेरे को डायरेक्टली वहाँ पे मैसेज भी कर सकते हो और आपकी कोई भी अगर क्वेरी है तो मैं वहाँ पे हैंडल कर सकता हूँ बच्चे, है ना। ठीक है। Hi study point, hi Shashank. Rishika का बहुत ही एक इंटरेस्टिंग मैसेज आया, कमेंट आया, मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि सर अगर कोई NTSE नहीं कर पाता तो क्या उसकी लाइफ स्पॉइल हो जाती है? तो not at all यार, ठीक है। लाइफ स्पॉइल कभी नहीं होती जब तक हम गिव अप कर दें। कोई भी चीज़ डिसाइड नहीं कर सकती कि आपकी लाइफ स्पॉइल हो रही है या कैसे। अगर आप हेल्दी वेल्दी वाइज हो, क्या ये बात समझ आ रही है? अगर आप हेल्दी हो तो वेल्दी भी हो जाओगे और वाइज भी हो जाओगे, ठीक है ना। तो अगर आप कहीं ना कहीं अच्छे से पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड से हर चीज़ को देख रहे हो, एक एग्जाम को एग्जाम की तरह ट्रीट कर रहे हो, तो life will give you much more than you are expecting. तो हमें इस चीज़ को कहीं ना कहीं समझना बहुत ज़रूरी है। अपना बेस्ट देना है और उस चीज़ को हमें सिक्योर करना है, है ना। जो भी चीज़ हम करना चाह रहे हैं उसको हमें सिक्योर करना है। बट ये कभी भी नहीं होगा कि वो चीज़ से आप टूट जाओ या आपका सब कुछ खत्म हो जाए। तो हमें उस फ्रेम ऑफ माइंड में तो जाना ही नहीं है। क्या ये बात समझ में आ गई? ठीक है। शशांक, या there are many test जो काफ़ी प्लेटफॉर्म्स पे, मतलब काफ़ी लेवल्स पे होता है। There are free test as well. अगर आप प्लस ले रहे हो तो वहाँ पे हर क्लास का अकॉर्डिंगली टेस्ट चलता है मेरे बच्चे। तो नेशनल लेवल पे बिल्कुल टेस्ट होते हैं। अगर आप AITS से वहाँ पे रिलेट ऑल इंडिया लेवल पे करना चाह रहे हो तो या it has, ठीक है। चलो sir, can you provide NTSE MAT strategy from April to November? Shashank, first of all is continuity यार। कहीं ना कहीं मैं एक ब्लैक पेज देखता हूँ, चलो, है ना, या इसको ही अपन क्या करते हैं कि खाली कर लेते हैं कि जगह मिल जाए आपका आंसर करने के लिए यार।
देखिए यार ब्रदर, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कॉन्टिन्यूटी, तो अगर आप वो रखोगे तो बहुत सही है। आपके कमेंट से क्लियर कट हो रहा है कि आप 9th class में हो और 10th में जाके आप पेपर देने वाले हो, तो कहीं ना कहीं I would say अपना मैट और एसएसटी अभी से अच्छा बनाना शुरू कर दो, ठीक है। और अपने Foundation पे भी वर्क करना शुरू कर दो जो आपने 11th 12th पे करना है, ताकि जो हम मेजर गलती करते हैं, हम गलती क्या करते हैं कि 10th में आएंगे ना तो पढ़ना शुरू कर देंगे, है ना। ये 10th में पेपर आने वाला होगा तो 3 मंथ्स में हो जाता है, तो आराम से सबका ही होता है। तो ऐसा सबका नहीं होता मेरे भाई, अगर अच्छे से अभी से पढ़ना शुरू कर देगा, जो लास्ट में प्रेशर आता है ना 10th वाले बच्चों पे, तो आप उससे बच जाओगे। तो कहीं ना कहीं Unacademy आपको मेरे ख्याल से बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म दे रहा है उस चीज़ को पूरा करने के लिए। तो आप एक बार Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करो, वहाँ पे NTSE गोल चूज़ करो। CBSE का गोल अलग है, NTSE अलग है, है ना। तो हम चाहते हैं कि आपका गोल क्लियर रहे, तो NTSE अगर आपका गोल क्लियर है तो आप इस लिंक से फॉलो करोगे तो आप मेरे तक पहुंच सकते हो, वहाँ पे हम बिल्कुल कनेक्ट करेंगे और आपका और कोई डाउट है या कुछ भी है तो हम उसको आंसर करेंगे, है ना। जैसे कई बच्चे लिख रहे हैं मैंने ये गलती करी, तो हाँ यार हमको ये प्लीज़ ध्यान रखना है, ठीक है ना। और क्या मैं मैसेज एक एक करके देख रहा हूँ। सर अगर कोई बच्चा, ऋषिका, अगर कोई बच्चा 11th में है और उसने अभी तक पढ़ाई नहीं करी और उसने फिर 12th में आना है, ठीक है, अभी 11th में है फिर 12th में आना है, अभी 10th में उसने उसे लग रहा है अच्छे से पढ़ाई नहीं करी, तो क्या 11th 12th में जेईई कर सकता है? आपका क्वेश्चन ये था, मैं फिर से रिपीट क्यों कर रहा हूँ। अगर ये बच्चे ने सोच लिया कि उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं है, 10th तक जो हो गया सो हो गया, अगर मिस्टेक्स हुई उसने वो चीज़ एक्सेप्ट कर ली, तो कहीं ना कहीं वो ऑनेस्टली अब पढ़ना चाह रहा है, तो वो 11th 12th में यार अगर अपना डे इन डे आउट लगाता है, it is not going to be easy to secure very good rank. हाँ जेईई क्लियर हो जाएगा, बहुत अच्छा क्लियर हो जाएगा, बट वेरी गुड रैंक के लिए आपको पूरा डे इन डे आउट मेहनत करनी पड़ेगी। और कहीं ना कहीं इसी चीज़ को लेके कल ये सेशन है ना, आप ये देख पा रहे हो, आपके लिए अच्छा है कि कल ये सेशंस टॉप एजुकेटर्स, यहाँ पे आप मेरी फोटो भी देख पा रहे होंगे कि कल 23 जैन को जैसे यहाँ पे कल ये स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ पे हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि Foundation से आपको कैसे फ़ायदा होने वाला है और अगर Foundation आपकी थोड़ी वीक रह गई है तो आप उसको कैसे डेवलप कर सकते हो ताकि आप आईआईटी नीट के लिए, है ना, आईआईटी और नीट, जेईई को आईआईटी से भी हम रेफर कर देते हैं, जेईई नीट के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर सको। तो कल यहाँ पे मेरा 8:15 PM पे इवनिंग में ये क्लास रहेगी, तो आप लोग बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो। It is free for all, ठीक है। बस आपको ऐप डाउनलोड करना है और अगर कोई कोड पूछता है तो आप ये मेरा कोड फिल इन कर सकते हो, तो इसके लिए कोई आपको मतलब पैसे नहीं खर्चने, तो ये आपको हेल्प करेगा, ठीक है।
यार स्टडी पॉइंट देख, कहीं ना कहीं तेरे को बताऊं कि यूट्यूब से, हाँ ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते, अच्छा कंटेंट है, कोई रेगुलर है तो बिल्कुल यार, और आप में वो एक डिज़ायर है, कल हमने यही बात करी थी, तो आपको बिल्कुल हेल्प मिलेगी मेरे बच्चे। बट कहीं ना कहीं एक स्ट्रक्चर्ड वे, हमको एक स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज पढ़ना बहुत ज़रूरी है, और प्लस आपको वही प्रोवाइड करता है, वो मैं आगे डेली बताता हूँ, उसका रीज़न ये है। And trust me buddy, trust me, आपको क्या होता है या किसी स्टूडेंट को क्या होता है, आखिरी 3 मंथ में जाके ये चीज़ अच्छे से समझ आती है, और तब हम प्लान करते हैं कि अब प्लस पे आ जाते हैं, और यहीं पे हम गलती कर रहे हैं। अगर आपको ये चीज़ समझ आ गई है तो मतलब जितना लेट करोगे उतना हम अपना नुकसान कर रहे हैं, तो ये समझना कहीं ना कहीं बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और रही बात शशांक का, मैं मैसेज पढ़ रहा हूँ कि मैट क्लॉक कैलेंडर यार एक बार पढ़ के देख मुझसे, ठीक है। I guess तेरे सारे दुख दर्द ये वाले ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। हाय हर्ष, हाँ यार बिल्कुल I recognise you. Hi Aamir, है ना। तो काफ़ी मेरे रेगुलर बच्चे यहाँ आप फीडबैक लेना चाह रहे हो तो इनसे डिस्कस कर सकते हो, क्लासेस का इनको पता ही है यार। मैनी are scoring 90+ इस साल वाले NTSE में, तो I always pray and wish good for them, तो वो बिल्कुल रहेगा, ठीक है। तो कल अगर आप ये स्ट्रैटेजी क्लास मेरी देखना चाह रहे हो तो कल 8:15 बजे आपको स्पेशल पे मिल जाएगी। It is free of cost for all the student who are not aware. तो Unacademy लर्निंग ऐप आपने डाउनलोड करना है, और अगर रेफरल कोड पूछे ये फिल इन करके आप मेरे तक पहुंच सकते हो, ठीक है। कैसे हो? मैं बहुत अच्छा हूँ गाइस, है ना। काफ़ी रेगुलर वाले बच्चे आए हैं तो या I can see. हाँ आज मॉक टेस्ट है अवंतिका 8 PM special class पे, ठीक है। होगा होगा मॉक होगा। आंसर कीज आ गई है शशांक, रिजल्ट नहीं आया। तो प्लस का मैंने जैसे बताया डेली लाइव क्लासेस हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज हैं, है ना, लाइव टेस्ट और क्विजेज हैं, और अनलिमिटेड एक्सेस रहेगा। मतलब एडवांटेजेस यार जितना जल्दी समझ जाओ, देखो सिंपल सी बात है, उतना आपका फायदा है, ठीक है ना। और बेस्ट एजुकेटर्स यार जिन्होंने रिजल्ट्स प्रोड्यूस किए हैं। मैं खाली ये नहीं कभी भी कह रहा कि 100 आउट ऑफ 100 मैट में लाओ बट सैट में स्कोर नहीं आ रहा, या सैट में 100 लाओ मैट में स्कोर नहीं आ रहा, तो कहीं ना कहीं आपको एक ओवरऑल डेवलपमेंट चाहिए, तो उसके लिए आपको एक ग्रुप चाहिए होता है जो अच्छा पढ़ा सके, और आपको यहाँ पे प्लस प्लेटफॉर्म पे वो सब कुछ मिलने वाला है, ठीक है ना। तो बिल्कुल इस चीज़ का आप ध्यान रखो यार, जितना जल्दी रख लोगे उतना आपके लिए फ़ायदेमंद है, ठीक है। ये जो हमारे फीस स्ट्रक्चर है ये आप देख सकते हो, ये टारगेट वाइज होता है कि कितना आप ले रहे हो। लॉन्गर आप लोगे, जितना मतलब लंबे पीरियड के लिए लोगे उतना इकोनॉमिकल आपको पड़ता है। अगर आप मेरा रेफरल कोड यहाँ भी फीड इन करते हो sd.kathuria, तो मेरे बच्चे आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये पूरा 10% कम हो गया। और जितना आप लॉन्गर प्लान करोगे उतना आपके लिए भी अच्छा है, और ये आपके पॉकेट के लिए भी अच्छा है कि आपको टाइम मिल रहा है, है ना, और कहीं ना कहीं पैसे भी बच ही रहे हैं, ठीक है।
<clears throat> चलो आज ये काफ़ी बच्चों के आंसर्स क्वेश्चन आ रहे हैं, तो मैं इनको पहले आंसर कर देता हूँ। सर 9 तो बिगड़ गया, NTSE करा कर सकते हैं यार। देख अब जो हो गया है ना, ये तो यार कितने बड़े बुजुर्ग सब कहते हैं जो बीत गई वो बात गई, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और अगर ये आपने माइंड में डाल लिया तो अब आपके पास ऑप्शन क्या है, पढ़ने का ऑप्शन है ना, पढ़ने का ऑप्शन है तो पढ़ाई कर, अच्छे से पढ़ाई करेगा, थोड़ा स्मार्टली प्लान करके पढ़ेगा तो क्यों नहीं कर सकता। अभी यहाँ पे कुछ बच्चे लाइव हैं, है ना, जो मेरे साथ NTSE से 2-3 महीने पहले जुड़े और उनमें वो प्रेशर झेलने का आदत पड़ गया, वो उन्होंने अच्छे से प्रैक्टिस करी तो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। मेरे ख्याल से 1-2 स्टूडेंट लाइव भी हैं, है ना। तो बट उनका फीडबैक ये है कि सर अगर पहले पता होता तो हम इसको यूज़ कर लेते, हम पहले प्लस पे आ जाते, हम पहले आपकी क्लासेस लगा लेते। तो मैं कहीं ना कहीं ये समझाना चाह रहा हूँ कि टुडे is the day, अगर कल डालोगे तो वो परसों पे जाएगा ही जाएगा, ये गारंटी है। कल डालोगे, कल तो सैटरडे आ गया और सच्ची सैटरडे ही है, फिर संडे आ गया, अब मंडे से ही देखते हैं। फिर मंडे आया तो यार मंडे तो फिर अब 26 जैन की छुट्टी है, इसके बाद से ही प्लान करेंगे। फिर आ गए 28 को तो फिर अब तो यार 31 जनवरी आ जाए, 1 फेब से ही शुरू करेंगे, महीना नया होगा, नई शुरुआत होगी, जोश पूरा होगा, कुछ नहीं होने का, एक हफ्ता पूरा बर्बाद कर दिया आज से लेके एंड तक। क्या यही है बताओ? Hi Sayali, how are you, है ना। तो ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है। चलो तो I guess काफ़ी बच्चों के डाउट थे, हमने वो आंसर कर दिए यार, है ना। थोड़ा सा टाइम हमने इस पे इन्वेस्ट कर दिया, बट किसी का भी कोई भी डाउट आता है तो मेरे मन में यही रहता है कि वो क्लियर होके जाए, घर पे टेंशन ना लेके जाए पढ़ाई रिलेटेड कोई भी, ठीक है। तो चलो it is good कि वो क्लियर हो गया। चलो अब क्या Analogy पे वापस आए। चलो तो Analogy क्या दो तरीके की होती है, अगर मैं ब्रॉडर एस्पेक्ट में क्लैरिफाई करना चाहूँ। Analogy होता क्या है? सबसे पहले एनालॉगस, क्या किसी ने वर्ड सुना है? ऐसे पढ़ाते हैं ना एसएसटी में कि अरे ये ग्रीक वर्ड है, यहाँ से ये चीज़ आया या समथिंग लाइक that, है ना। हाय सुमित, है ऐसे पढ़ाते हैं ना। तो एनालॉगस का मतलब क्या है कि कोई एक रिलेशन है, कुछ सिमिलैरिटी है, तो हमें कहीं ना कहीं वो एक सिमिलैरिटी देखना होता है और उससे हमें आंसर करना होता है कि एक में ये सिमिलैरिटी है तो दूसरे में क्या होगी। फॉर एग्जाम्पल, सबसे इजी एग्जाम्पल है, अगर मैं कहूँ India is related to rupee, है ना, और तो बांग्लादेश किससे रिलेटेड होगा, क्या मेरे को बता सकते हो क्या? बताओ जरा कमेंट में।
बोलो, साथ साथ सर्च तो नहीं कर रहे? ये देखो रूपी लिख रहे हैं। क्या टका का नाम सुना है क्या, बांग्लादेशन करेंसी? तो यहाँ पे क्या हुआ, उन्होंने करेंसी इक्वेट कर दी यार। अब ये TAK spelling आप देख लेना, ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा चेक कर लेना, बट बाकी सब कुछ सही है, है ना। हाँ, तो हमें कहने का मतलब ऐसे कुछ कॉन्सेप्ट्स का ध्यान रखना है जहाँ पे रिलेशन सिमिलर चेक करने होंगे। अब करेंसी आपके माइंड में ये आएगा कि टका से बांग्लादेशियन रुपी बन गई, फॉर एग्जांपल काफ़ी यूरोपियन कंट्रीज़ की अब स्टैंडर्ड बन गई यूरो। तो बेटा जो भी कन्फ्लिक्टिंग है वो पेपर में नहीं आएगा, यहाँ पे हमें टाइप समझनी है, टेंशन नहीं लेनी, ठीक है, तो एकदम चिल करके समझो। दूसरी बात, Analogy दो तरीके से है, एक वर्बल और एक नॉन वर्बल। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है? वर्बल Analogy जो मैंने आपको एग्जांपल दिया, नॉन वर्बल मतलब एक फोटो बनी हुई होगी कि ये इससे रिलेटेड है, है ना। सिमिलरली ये किससे रिलेटेड होगा, तो यहाँ पे आपको एक फिगर पूछ लेगा कि इन दोनों में कोई रिलेशन है, ये साइन का मतलब ये होता है इन दोनों में कोई रिलेशन है, इक्वल टू इसमें क्या रिलेशन होगा। तो आपने देखा कि ये 45 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट हो गया, तो इधर भी 45 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट करोगे तो ये आंसर आ जाएगा। तो क्या वर्बल और नॉन वर्बल का क्लियर हुआ? बताओ क्या ये सही है? ठीक है, तो आज हम वर्बल का थोड़ा एक आइडिया लेने वाले हैं, क्योंकि वर्बल काफ़ी ज़्यादा डाइवर्स है, काफ़ी ज़्यादा ऐसा है जो आपके कंट्रोल में नहीं होगा, क्योंकि आप जितना भी पढ़ोगे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ थोड़ा सा रह जाता है। क्यों? क्योंकि जनरल साइंस के क्वेश्चन आते हैं related to physics, chemistry, current affairs भी आ सकता है, कोई स्पोर्ट आ सकता है, कोई वोकेबलरी के वर्ड्स आ सकते हैं जिसमें हम एंटोनिम सिनोनिम की बात करते हैं ना, कि पर्यायवाची विलोम टाइप्स, तो वो आ सकते हैं। जनरल नॉलेज बेस्ड आ सकता है कि इस ईयर में ये वाली लड़ाई हुई थी सपोज, तो कौन से ईयर में क्या होगा। तो कहीं ना कहीं हमें अपनी नॉलेज, साइंस, वोकेबलरी तीनों का यहाँ पे गेम रहता है, तो उसको अच्छे से प्रैक्टिस करना, जितने मैक्सिमम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे, if not correct question तो आपको वहाँ से ऑप्शन एलिमिनेट करना आ जाएगा, है ना। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ का बहुत ही क्रूशियल रोल रहता है, ठीक है। अल्फ़ाबेट और वर्ड्स में क्या होता है, सिंपली आपको कोई एक वर्ड दे देगा, उसका कोई रिलेशन बता देगा, या सिंपली ये बोल देगा कि ABC is related to DEF। बहुत ही ईजी दे रहा हूँ, इतना ईजी नहीं आता बट समझने के लिए बहुत सिंपल है। HIJ will be related to what, तो बताओ क्या ये ऐसे कर लोगे? <clears throat> आमिर कह रहा है यूट्यूब, अरे एनवायरनमेंट खुद से बनता है, टेंशन नहीं लेनी, हंसते रहना है, बढ़िया से करते रहना है, ठीक है आमिर। बाकी 8 बजे तो धमाका करेंगे ही ना, 8 बजे तो मॉक टेस्ट है ही आज भी, ठीक है, है ना। तो HIJ is related to KLM, क्या समझे? तो A से D, B से E, C से F, ये समझे? या कईयों ने ऐसे देख लिया होगा A से B, B से C, D से E, E से F और यहाँ पे C से D था, है ना। तो दोनों नज़रिए से देखना ज़रूरी है, है ना। और फिर नंबर बेस्ड भी क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसे उस दिन हमने किया था तो राम जी से ही कर लेते हैं, Ram is related to 32, है ना, तो God is related to what, है ना। तो यहाँ पे क्या हुआ था कि 18 + 1 + 13, क्या यही नंबर्स थे, तो ये 32 आ गया। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 7 + 15 + 4, क्या 26 आ जाएगा? बताओ क्या ये सही है? और कुछ मिक्सचर ऑफ बोथ, जहाँ पे अल्फ़ाबेट और नंबर सबका, है ना, करते हो। सर आप पूरा चैप्टर क्यों नहीं पढ़ाते? चिन्मय पूरा पढ़ाया जाएगा यार, पता है क्या, एक दिन में पूरा एकदम से करा दे तो उसका फायदा नहीं है, आप प्रैक्टिस कर नहीं पाओगे। अभी पार्ट 1 हुआ है सबका, आप ऐसे सोच के करो, और हम डाइवर्सिफाई कर रहे हैं, सारे चैप्टर्स थोड़े थोड़े कर रहे हैं, फिर उसका सेकंड पार्ट आएगा, तो नेक्स्ट वीक में हो सकता है आपको सीरीज कंप्लीशन का पार्ट 2 दिख जाए, तो टेंशन नहीं लेनी मेरे ब्रो, ठीक है। बताओ हो गए, खुशी मिल गई चिन्मय, एकदम माइंड रिलैक्स हो गया, तो कोई टेंशन हो एकदम डिस्कस कर लिया करो, उससे ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी यार, ठीक है। चलो अब कुछ रिलेशनशिप्स मैंने आपको यहाँ पे लिख के दिए हैं, तो आप एकदम इनसे गो थ्रू एक बार हो सकते हो, क्योंकि यूजुअली इनसे ही क्वेश्चंस बनते हैं। क्वेश्चन बहुत ईजिली हो जाते हैं, बहुत जल्दी हो जाते हैं, बट कहीं ना कहीं हमको ये रिलेशन समझना ज़रूरी है। क्या ये सही है? फॉर एग्जाम्पल इंस्ट्रूमेंट का मेजरमेंट से, जैसे बैरोमीटर से हम क्या करते हैं, प्रेशर मेजर करते हैं। क्या थर्मोमीटर से क्या मेजर करते हो? ये तो सबको पता होगा, है कि टेम्परेचर मेजर करते हैं। एमीटर से क्या मेजर करते हो बताओ, करंट या वोल्टेज? तो सिमिलरली ऐसा कुछ रिलेशन आ सकता है, ये बताओ, है ना। क्वांटिटी और यूनिट का आ सकता है, जैसे लेंथ को हम कैसे मेजर करते हैं मीटर में, वेट को कैसे मेजर करते हैं, अब कोई कहेगा किलोग्राम, कोई आउंस भी कह सकता है, है ना। तो दोनों चलेंगे यार, अगर वो ऐसा यूनिट कंपेयर कर रहा है तो अकॉर्डिंगली देखेंगे, तो अगर नहीं कर रहा तो दोनों ऑप्शन वैलिड हैं, तो दोनों वो आपको कंफ्यूज करने के लिए देगा नहीं, तो कहीं ना कहीं ये समझना ज़रूरी है। इंडिविजुअल एंड ग्रुप्स पे हो सकता है, जैसे सेलर्स को हम एक साथ कहते हैं क्रू, है ना, तो कोई भी एक ग्रुप हो, सोल्जर्स का ग्रुप हो, तो उसको हम क्या कहेंगे, किसी भी एक कोई एनिमल्स का हो, जैसे शीप का ग्रुप है तो उसको हम क्या कहेंगे, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें हमको पढ़नी ज़रूरी है। तो अगर आप मेरे साथ कहीं ना कहीं कनेक्टेड हो तो मेरे को बिल्कुल एक बार आप कम्युनिकेट करके मैसेज कर सकते हो। मेरे पास इसकी एक लिस्ट पड़ी है जहाँ पे ये सारे रिलेशंस के कम से कम 20-30 एग्जाम्पल्स हैं सबके, तो मैं आपको शेयर कर पाऊँगा। तो अगर आप Unacademy पे हैं, Unacademy लर्निंग ऐप पे, तो आप मेरे को वहाँ पे मैसेज ज़रूर करिएगा, will surely communicate, ठीक है। Hi Vanshika, how are you? Sir क्या ये आपको आमिर पता नहीं, अभी बाद में आराम से देख लूँगा, ठीक है। <clears throat> Animal and young one, cow का काफ क्या हैन का चिकन हो सकता है सिमिलरली, क्या ये चीज़ समझ गए? मेल फीमेल हॉर्स और मेयर, जैसे टाइगर का टिग्रेस, बताओ हो सकता है। इंडिविजुअल और क्लास, जैसे लिजर्ड को रेप्टाइल में काउंट करते हैं, है ना। तो ह्यूमन बीइंग कहाँ पे आएंगे बताओ, किसी को पता है ह्यूमन बीइंग्स कहाँ पे आएंगे? ये मत कहना कपड़े का ब्रांड है उल्टा करके लिख दिया। ह्यूमन बीइंग कहाँ पे आएंगे? कहीं क्लोज लिख दो, हाँ मैमल, है ना, तो एक्टिव रहना है, ठीक है ना, बहुत बढ़िया। हाँ तो मैमल बिल्कुल सही है। ऐसे ही इंडिविजुअल और ड्वेलिंग प्लेस, मतलब वो यूजुअली कहाँ रहते हैं, है ना। डॉग कैनल, तो यहाँ पे माइंड में ये नहीं सोचना कि रोड्स पे होता है, हमारे घर होता है, कैनल जरूरी नहीं है। तो कहीं ना कहीं कॉमन सेंस प्रिवेल बिल्कुल करनी चाहिए, तो इस चीज़ का प्लीज़ ध्यान आप रखिएगा, ठीक है। स्टडी एंड टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट, यूजुअली इससे क्वेश्चन आते हैं कि स्टडी ऑफ बर्ड्स is और इन ऑर्निथोलॉजी, जैसे कोई कार्डियोलॉजी आ गया तो क्या वो हार्ट का स्टडी हो गया, तभी हम कार्डियोलॉजिस्ट बोलते हैं उन डॉक्टर को, एंड सो ऑन। तो worker and tool, for example जो ब्लैकस्मिथ है वो एनविल यूज़ करता है अपना काम के लिए, तो डॉक्टर है वो सर्जरी वाली नाइफ यूज़ कर सकते हैं, स्टेथोस्कोप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। फार्मर है तो उनके प्लोइंग के लिए जो आते हैं आप वो उनको यूज़ करवा सकते हो। ऑथर के लिए पेन यूज़ हो सकता है, सोल्जर के लिए गन यूज़ हो सकता है। तो आज मेरा यहाँ पे काम है कि आपको ये सारे एग्जाम्पल्स में एक बार फीड इन कर दूं कि पता लग जाए ये रिलेशन आ सकता है। टूल और एक्शन हो गया, जैसे निडल से हम स्यू करते हैं, है ना, तो ऐसे कोई भी टूल्स और एक्शन हो सकता है। वर्कर और वर्किंग प्लेस, जैसे शेफ किचन में है, सेलर हो सकता है कि ओशन रिलेटेड कोई आ जाए, शिप रिलेटेड कोई आ जाए, है ना। डॉक्टर का हॉस्पिटल आ जाए, पेशेंट का क्या आएगा, पेशेंट का ज़रूरी नहीं है कि हॉस्पिटल आए, क्योंकि वर्किंग प्लेस की बात है, तो हमें ध्यान रखना है, ठीक है। वर्कर एंड प्रोडक्ट, मेसन जैसे वॉल बिल्ड करता है, है ना, कॉबलर जैसे शूज से रिलेट कर सकते हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ये रिलेशन भी आ सकता है। क्या आपको इतना समझ में आ रहा है ये रिलेशन, ये बताओ।
ठीक है ना। तो उसके बाद ऐसे हो सकता है प्रोडक्ट और रॉ मटेरियल, जैसे प्रिज्म किससे बनता है, ग्लास से, तो आप ऐसे ये चीज़ें देख सकते हो कि वुड से सपोज फर्नीचर बन गया, है ना, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ, तो ये रिलेशन हम देख सकते हैं। पार्ट एंड होल रिलेशनशिप, जैसे पेन का एक पार्ट है निब, है ना, शूज़ का एक पार्ट है लेसेस, तो आप ऐसे रिलेट कर सकते हो। वर्ड और इंटेंसिटी, ये थोड़ा वोकेबलरी पे आ गया, जैसे एंगर मतलब थोड़ा गुस्सा, रेज मतलब बहुत ही ज़्यादा गुस्सा, कि एकदम रेडी हो गया मुंह, है ना, बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ गया, तो ये इंटेंसिटी मतलब उसकी इंक्रीज हो गई। क्या ये समझ में आया? ठीक है ना। चलो, वर्ड एंड सिनोनिम, सिनोनिम का मतलब क्या होता है, किसी को पता है? <clears throat> Synonym का मतलब क्या होता है? सेम, एस से सिनोनिम, एस से सेम या सिमिलर। तो फियर्स या वायलेंट, ये दोनों एक ही चीज को शो करते हैं कि मतलब बहुत ही ज़्यादा वायलेंट है या मतलब एकदम ही अग्रेसिव हो जाता है, तो हमें उस चीज़ का ध्यान रखना है। वर्ड और एंटोनिम का मतलब क्या है कि ऑपोजिट, तो यहाँ पे आप ऑपोजिट बिल्कुल मेरे बच्चे देख सकते हो कि अटैक है तो अटैक का ऑपोजिट क्या हो गया, डिफेंड हो गया। स्माइलिंग का ऑपोजिट क्या हो जाएगा, क्राइंग या वीपिंग, है ना। तो कहीं ना कहीं हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है। कंट्री और कैपिटल ये मैं आपको बता ही चुका हूँ और आप काफ़ी समझदार हो तो ये तो आपको समझ आ ही गया होगा। स्टेट और कैपिटल ऑन सेम टर्म्स, जैसे कंट्री के साथ था, अब ये स्टेट और उनका कैपिटल आ गया, तो कहीं ना कहीं आपको इंडिया के स्टेट्स के सारे कैपिटल याद होने चाहिए। और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट यूजुअली वो कंफ्यूज करती हैं, तो उनके तो बिल्कुल याद होने चाहिए। अब कोई बच्चे क्या करते हैं कि सर अब ज़रूरी थोड़ी है क्वेश्चन आए कि हमें पढ़ना थोड़ी है। यार देखो, अगर आप टारगेट रख रहे हो 95 प्लस तो हर चीज़ आपकी ऑन टिप्स होनी चाहिए। अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि नहीं आएगा तो आप बहुत ही गलत सोच रहे हो, ठीक है ना। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है मेरे बच्चे। कंट्री और करेंसी का भी हम एग्जाम्पल अभी हमने जस्ट लिया ही था इंडिया बांग्लादेश वाला, तो आप बिल्कुल देख सकते हो। एनिमल और मूवमेंट का हो सकता है, जैसे डक का वेडल होता है, ये थोड़ा आपके लिए न्यू होगा, तो अगेन आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हो ताकि मैं आपको वो शेयर कर पाऊँ, है ना, वो पीडीएफ। तो आप Unacademy लर्निंग ऐप के थ्रू मेरे को फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं, तो I surely try कि मैं आपको पीडीएफ शेयर कर पाऊँ और आप उस चीज़ को देख पाएँ, है ना। चलो, तो ऑन सिमिलर टर्म्स एनिमल और उनकी साउंड, जैसे लायन रोर करता है, है ना, अलग अलग एनिमल्स की अलग अलग आवाज़ है, स्नेक का हिस होता है, है ना। तो ये कहीं ना कहीं हमें पता हो के भी नहीं पता होता, मतलब हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो हमें इनका बिल्कुल से ध्यान रखना है, ठीक है। एनिमल थिंग्स और there keeping place, जैसे कार, गैराज, एरोप्लेन का सबको पता होगा क्या, ज़रा बताओ किस किस को पता है एरोप्लेन्स कहाँ रखे जाते हैं?
हैंगर है ना, तो बहुत अच्छे है ना। अगर आपको ये चीज़ पता है तो ये कहीं ना कहीं हमको ये चीज़ पता होनी चाहिए। गेम्स और प्लेस ऑफ प्लेइंग, जैसे बैडमिंटन कोर्ट में हो गया, बॉक्सिंग एक रिंग में हो गई, तो हमें इस चीज़ का भी पता होना चाहिए। नहीं, एयरपोर्ट गलत आंसर है, ठीक है। एयरपोर्ट से एरोप्लेन्स टेक इन और टेक ऑफ करते हैं ना, मतलब अराइव और डिपार्चर करते हैं, बट उनको जहाँ पे रखा जाता है, जहाँ पे मतलब कि एरोप्लेन्स का हम कह सकते हैं कि घर है जहाँ पे उनको साइड में रखा जाता है, उनको रिपेयर होता है या सब कुछ, तो उसको हम हैंगर बोलते हैं बच्चे। तो ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। पेयर और रिलेशनशिप जो भी जैसे आपस में रिलेटेड है, जैसे शूज़ के साथ शॉक नहीं है, ये सॉक्स है, एच ये मेरा अल्फ़ाबेट कहीं भी आ गया, मेरे तो ऐसा लग रहा है, तो यहाँ पे इसको सॉक्स कर लो, ठीक है, कि शूज़ के साथ सॉक्स है। तो सिमिलरली जो भी रिलेशन आपस में डिपेंडेंट है एक दूसरे के, है ना, जैसे पेन और नोटबुक आप कह सकते हो, तो अगर वो सिमिलर देगा तो आप सिमिलर ढूंढोगे, बस हमको यही चीज़ करनी होती है। क्या ये समझ में आ गया? बताओ, क्या हम कुछ PYQs अब इसके ट्राई करें? क्या आप रेडी हो? क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस अभी हम थोड़े टाइम में काफ़ी इनके, क्योंकि इजी होता है, डायरेक्ट होते हैं, तो हम काफ़ी क्वेश्चन ट्राई कर सकते हैं। तो बताओ क्या आप लोग रेडी हो क्या? हाँ चलो ठीक है, बताओ। Pigeon is related to peace. Hi Anurag. Pigeon is related to peace, white flag is related to, हाँ जी, तो आ जाएगा सरेंडर, है ना। मूवीज में आपने देखा होगा जब कोई हार मान लेता है लड़ाई में तो वाइट फ्लैग, है ना, लेके जाते हैं, वाइट कलर का होता है, ये येलो पे नहीं जाना, ये वाइट कलर का फ्लैग होता है, इसका मतलब होता है गिव अप, कि अब हमें और नहीं लड़ाई करनी, we give up, है ना। चलो ये करो, बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आप नोटबुक मेरे साथ साथ बना रहे हो तो प्लीज़ मेक श्योर ये क्वेश्चन नोटबुक में जाना चाहिए, ठीक है। देखते हैं कौन पहले आंसर करेगा इसका। Delhi is related to Haryana, Odisha is related to, बहुत अच्छा अवंतिका। कोई रीज़न भी बता सकता है क्या मेरे को? रीज़न क्या है? हाँ जी, तो रीज़न क्या है? दिल्ली और हरियाणा क्या नेबरिंग है क्या, नेबर्स है क्या? सिमिलरली ओडिशा के नेबर आंध्र प्रदेश हो जाएंगे, है ना। और ये क्वेश्चन देख लो, स्टेट्स कौन सी हैं, और ये गुजरात में आया है 2019 में, स्टेज 1 की ये बात हो रही है, है ना। नहीं, कैपिटल नहीं है मेरे बच्चे, दिल्ली तो यूनियन टेरिटरी है, ये नेबरिंग स्टेट्स हैं अनुराग, ठीक है। I hope आपको यहाँ से क्लियर हो गया होगा, है ना। बाकी सारे ऑप्शन एक्चुअली दूर दूर थे तो हम कंफ्यूज ही नहीं हुए, है ना। तो कहीं ना कहीं हमको इस चीज़ का ध्यान मेरे बच्चे रखना है। थर्ड, बहुत ही ईजी, जो घूमने गया हुआ है उसके लिए बहुत ईजी, जो नहीं गया हुआ तो वो कहीं ना कहीं कंफ्यूज होगा कि ये क्या क्वेश्चन आ गया। तो एक बार बताओ कौन आंसर करता है, देखते हैं यार। Qutub Minar is related to Delhi, तो rock garden is related to, ठीक है, और इसका सही जवाब है चंडीगढ़, ठीक है। तो Qutub Minar is situated in Delhi, rock garden is situated in Chandigarh. अब ये पेपर में क्यों आ गया अगर नॉर्मल गार्डन है तो? किसी के माइंड में ये चीज़ आई है ना कि रॉक तो हर जगह होते हैं, रॉक गार्डन इतना क्यों फेमस है? तो ये नॉर्मल गार्डन नहीं है। यहाँ पे आप कभी आप विजिट करोगे ना तो you will observe सब कुछ <coughs> कितना कुछ यहाँ पे वेस्ट प्रोडक्ट से बना हुआ है। इतने सारे डिजाइन्स, इतने सारे वहाँ पे जो आर्ट हुई हुई है, है ना, जो उन्होंने स्कल्पचर्स बोलते हैं हम या स्टैचूज बोलते हैं, वेस्ट जैसे टूटी हुई बैंगल्स, है ना, टी कप्स होते हैं, उनकी प्लेट्स होती हैं, है ना, उन सब से बनाया हुआ है। तो it is a very special place, तो it is situated in Chandigarh. तो हमको ये चीज़ पता होनी चाहिए मेरे बच्चे। क्या ये क्लियर हो गया? चलो ये बताओ फोर्थ, ये आप लोगों को पता होगा, ये आंध्र प्रदेश 2019 से है, है ना। तो earth is related to moon, dash is related to Phobos, तो कहीं ना कहीं ये सैटेलाइट का रोल है, तो Phobos is a satellite of Mars. बताओ क्या ये क्लियर हो गया, है ना, बहुत सही। चलो ये करो फिफ्थ। अब दिखने में इजी बट है कंफ्यूजिंग, है ना, ऑप्शन देखोगे तो शायद कंफ्यूज हो जाओ। बिहार 2019 का ये पेपर है, देखते हैं कौन आंसर करता है। Arrow is related to archer, pen is related to, है ना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑथर। स्टूडेंट से कंफ्यूज नहीं होना।
ठीक है, यहाँ पे मेन टूल की बात हो रही है, मेन वेपन की बात हो रही है। तो जैसे पेन ऑथर का, जिसको जैसे हम ये भी कहते हैं कई बार न्यूज़पेपर में कि इनका पेन ही इनकी ताकत है, कि जो ये लिखते हैं वही सबको डिसाइड करता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑथर, है ना। कहीं ना कहीं आप उससे ये डिसाइड कर सकते हो कि वो उनका मेन टूल है मेरे बच्चे। ठीक है, चलो 6, कोशिश करेंगे कि यार 10 क्वेश्चन हो जाए ताकि हम प्रैक्टिस कर पाएँ और एक समझ पाएँ कि कितने क्वेश्चन हैं। जो भी रिमेनिंग क्वेश्चन और टाइप्स है हम पार्ट 1 पार्ट 2 सारा कवर करने की कोशिश करेंगे। जल्दबाजी में नहीं करेंगे कि फटाफट ख़त्म कर दो और हो जाए बस कि हमने पढ़ लिया, तो ऐसा नहीं करना। ठीक है, तो क्या इसका आंसर सी हो जाएगा? मैं देख पा रहा हूँ, बहुत ईजी है। क्या ये ऑपोजिट्स आ गए क्या यहाँ पे? अब बताओ, एंटोनिम्स आ गए क्या कि स्ट्रांग और वीक, तो ब्रॉड और नैरो, है ना। चलो बहुत अच्छे, ये करो 7th। Virat Kohli is related to cricket, Mary Kom is related to, है ना, बॉक्सिंग। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं स्पोर्ट्स और स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है, है ना। ये कितना इजी है। और सिमिलर अभी एक क्वेश्चन और आया हुआ है, अगर आज टाइम मिला तो बिल्कुल कर पाएंगे, जो आपको बहुत कंफ्यूज कर सकता है ना। तो कहीं ना कहीं हमें करंट अफेयर क्या चल रहा है हमारे कंट्री में ये पता होना चाहिए। ये बताओ 8th, Tagore is related to poetry, Picasso is related to painting, है ना। तो I guess ये आप सबका सही आ रहा है, इजी क्वेश्चन है। आगे मूव ऑन करते हैं। 9th, square cube, Tamil Nadu 2019। अब यहाँ पे दो रिलेशन गिवन है और आपको बाकी दो फाइंड करने हैं जिनमें सिमिलर रिलेशन हो, है ना। तो आपको दो फाइंड करने हैं जिसमें सिमिलर रिलेशन हो। अनुराग देख अभी स्टार्ट किया है तो क्वेश्चन हल्के हल्के लेवल बढ़ता जाएगा, एकदम से tough question is not a good way to deal, है ना। हमें हमेशा खुद को चैलेंज नहीं करना चाहिए, कहीं ना कहीं ईजी क्वेश्चंस को ये समझना चाहिए कि ईजी क्वेश्चंस अगर गलत हो गए ना तो वो ज़्यादा नुकसान देते हैं हार्ड क्वेश्चन से। तो हमें ये चीज़ कॉम्पिटेटिव एग्जाम में समझनी पड़ेगी मेरे भाई। तो rectangle is related to cuboid, क्या यहाँ पे ये ऐसे हो रहा है कि 2D figure से 3D figure बन रहा है? अब 2D और 3D क्या होता है? 2D मतलब पेपर पे जो ड्रॉ हो सकती है, 3D मतलब जो पूरी पेपर पे नहीं ड्रॉ हो सकती, 3 डायमेंशनल है, है ना। तो हमें इन चीज़ का भी ध्यान रखना है, ठीक है। चलो आज का लास्ट क्वेश्चन, और मेरे ख्याल से ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है और काफ़ी का गलत होने वाला है। बाकी let's see, है ना, कि कौन कैसा परफॉर्म करता है इस क्वेश्चन में।
ठीक है, मैंने नंबर समझ लिया था। अरे नहीं नहीं नहीं, नंबर नहीं है यहाँ पे, 2D is to 3D है, तो गलत नहीं करना। दिखने में इजी है, एकदम से टफ हो गया, देखा, यही तो चीज़ है। ये बताओ। <laughs> अवंतिका मार्क कर रही है ABCD कि देख लो सर अपनी तरफ से चारों ही हैं, है ना, तो बाकी आप देख लो। और अनुराग कह रहे थे थोड़ा टफ, मेरे ख्याल से यहाँ पे टफ क्वेश्चन भी मिल गया। चलो श्रेयांश का आंसर आया बॉम्बे। और किसी का? बॉम्बे इसलिए बोलता है क्योंकि बी और डी बोलने में कंफ्यूजन हो जाती है ना, तो बॉम्बे और दिल्ली बोल देते हैं कि ऑप्शन क्लियर पता लगता है। जब आंसर की बनाते हैं ना हम लोग तो आपस में ऐसे बोलते हैं। चलो, तो इसका करेक्ट आंसर है बी। क्या ये सही है? तो Funk is related to vitamins, क्या इन्होंने ये डिस्कवर किया था? बताओ, डिस्कवर किया था या इन्वेंट किया था? डिफरेंस पता है, है ना। और Curie is related to radium. बताओ क्या डिफरेंस पता है क्या डिस्कवर और इन्वेंट में? बताओ फटाफट, फिर चलें, हाँ या ना करो। हाँ चलो, मतलब पता है ना डिफरेंस। चलो ठीक है, तो चलो आज के लिए गाइस फिर इतना ही करते हैं। अच्छे से आप प्रैक्टिस करते रहिए जो यूट्यूब पे जुड़े हैं, जिन्होंने अभी तक Unacademy का ऐप नहीं डाउनलोड किया, आप सीधा Unacademy का ऐप डाउनलोड करें और NTSE गोल चूज़ करके, है ना, प्रायोरिटी आप अगर NTSE को रख रहे हो तो NTSE गोल चूज़ करके आप मेरे को वहाँ पे बिल्कुल फाइंड कर सकते हो, वहाँ से मेरे को फॉलो कर सकते हो और आप मैसेज के थ्रू वहाँ कम्युनिकेट भी कर सकते हैं। और वहाँ हमारी स्पेशल और प्लस दो तरीके की क्लासेस चलती हैं, तो आप वो बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो। प्लस पे अगर आप आना चाह रहे हो तो ये रेफरल कोड आप यूज़ करोगे तो आपको 10% का डिस्काउंट बिल्कुल मिलता है। स्पेशल एक तरीके से फ्री क्लासेस हैं। और आज इस पे हम 8 PM पे एक मॉक टेस्ट मैट का करने जा रहे हैं। कल भी किया था, बहुत ही इंटरेस्टिंग रहा था, तो आज भी एक 8 PM पे मॉक टेस्ट होगा। और कल जो मैंने एक आपको फ़ोटो स्टार्टिंग में शेयर करी थी, है ना, विजडम क्लासेस लग रही हैं जहाँ पे आपकी काउंसलिंग की जाएगी। जो भी JEE और नीट की तैयारी करना चाह रहा है तो वो बिल्कुल कल वो सेशंस को ज्वाइन कर सकता है। बहुत सारे एजुकेटर्स ले रहे हैं, आपको जो अच्छे लगते हैं या आप पहली बार इंटरेक्ट कर रहे हो तो आप सबसे वहाँ पे बात करके कोई भी आपका क्वेरी है तो उसको आंसर कर सकते हो, ठीक है ना। चलो आज के लिए फिर इतना ही करते हैं। मेरे ख्याल से अच्छा सेशन रहा है, पूरा मज़ा आया। इसको हम कंटिन्यू करेंगे। कल यूट्यूब पे क्विज़ होगी, तो अभी तक जो हमने 2 हफ्ते में पढ़ा है कल उसका क्विज़ होगा, तो रेडी रहना एकदम से। कल देखते हैं फिर किसका स्कोर ज़्यादा रहता है या कैसे। कल मिलते हैं फिर, ठीक है ना। चलो अपना ध्यान रखो। <clears throat> Comment sir मैंने मैग्रो हिल की संतोष, थिंग is यार देख, स्टेज 1 के लिए ना आप अपने साथ साथ जो भी आप देख रहे हो है ना, स्टेज 1 के लिए आप ये ध्यान रखना कि आप अपनी बुक्स, मैं यहाँ पे लिख ही देता हूँ, स्टेज 1 के लिए ना भाई सारी बुक्स के साथ साथ अपना लोकल जो भी आप कर रहे हो उसको प्लीज़ ध्यान में रख के फॉलो करना है यार, ठीक है, वो बहुत ज़रूरी है। बाकी प्रैक्टिस के लिए मैट के लिए सारी बुक्स अच्छी हैं यार। और अगर मेरे को ऑनेस्टली फॉलो कर रहा है, मैंने कल भी यही बात बोली थी, अगर आप Unacademy पे और यहाँ पे मेरे को फॉलो कर रहे हो तो आपको कोई कंटेंट की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, क्योंकि सारी बुक्स जहाँ से भी आपको लगता है वहाँ से अच्छा मटेरियल उनका सेम प्रैक्टिस मैं आपको करवाता रहूँगा, तो वाई वरी यार, ठीक है ना। चलो तो आज के लिए फिर इतना ही करते हैं, और कोई डाउट्स हो तो आप कमेंट करिएगा या मैसेज करिएगा या Unacademy पे मिलते हैं तो मैं होपफुली वहाँ पे आंसर कर पाऊँगा। चलो अपना ध्यान रखो, अब फाइनल बाय बाय, ठीक है, ओके।